रामपूर के गंज थाना छेतर के पांदरीबा इस्थित रामपूर पब्लिक इसकूल जो सपा के पूरो मंतरी आजम खन ट्रश्ट द्वारा चलाया जाता है पर आज प्रसासन ने बड़ी कारवाही की है सपा सरकार में सासन ने रामपूर पब्लिक इसकूल को मदर्सा अलिया भवन दिया था भवन के एक भाग में सरकारी युनानी अस्पताल था जिस पर सत्ता के रहने वारे आजम खन ने अवैद कब्जा कर लिया था आज प्रसासन द्वार भारी दलबल के साथ वहां पहुँचकर युनानी अस्पताल को उसके हिस्से की जगह दिलाई आजम खन ने प्रसासन पर पलट वार करते हुए चुनावी हालात में प्रसासन की ऐसी प्रतिक्रिया को रामपूर में खुनी हालात पैदा करने का कारण बताया है और जिला प्रसासन पर संगीन आरोप लगाते हुए आजम खन ने चुनावी निस्पक्चता पर सवाल खड़े किये हैं इस संबंद में अपर जिला मजिस्टेट जेपी गुपता ने बताया युनानी हफिटल के 22 कमरों को प्रसासन द्वारा कबजा करा कर युना आजम खन का नाम ना लेते हुए करवाही किया जाने की बात कही और अग्यात में मुकदमा दर्ज होने की बात कही वहीं प्रदर्सन कारियों के संबंद में 144 की करवाही होने की बात कही रामपूर पब्लिक स्कुल किट्स जोन की बिल्डिंग के 22 कमरों को जिला प्रसासन युनानी अस्पताल की प्रॉपटी करार देते हुए आजम खान के कब्जे से मुक्त करा दिया है जिस पर आजम खान ने हाल में ही आय जिला अधिकारी को रामपूर में खूनी हालात पैदा करने का कारक बताया आजम खान ने बताया है कि आप गिशार के आप गाव अप निए धर जाने देंगें निया देंगें इससे क्या प्रहानी हुआ है आम पर खानी हिए आम को टैषिछ लग रहा है ने पता हो आप ये टिम्ह साब आज ये रामपूर प बेलिक स्कूल की के जोट जोल शाकः पर जिलाप्रशाथarnY पुरा थाँ उनानी हस्पिटल के जो कमरे थे, वह हमारे युनानी रियक्टर साहब उनको दिया जाना था, उनको पुलिस परशासन के द्वारा कभजा करा दिया गया है। तो चया इसमें रामपुर पॉपीछ स्कूल चला था क्या? जिसके कमरे उनके कभजे में थे, उनसे खाली कराते हैं ऐसके कमरे थे और किसे कमरे खाली करा गये है? 22 जिलादिया है। führt वी उनानी वे सपिटल का उसमें ऊप्रो करा है युनानी हस्पिटल कि बातकर वह है जो यूनानी की नहीं हस्पिटल को खा रख हो और भुज़ा टाहिए anyway ऐस्पिटल की बातक Career temperature उसको आप्टों को řेनको दिया लिए तो किया यॉनानी हॉस्पिटल पे रामपुर प्रॉबिक श्कूल चल रहा था जो पुलिक कारवाई हुई है यह कारवाई तो हो रही है। उनके खिलाब जिन्होंने बिन पर कभण करे रहे रही है। वह अल्रेडी पहले ही होगा एफाइर। इसके लिए जो अच्छे चवाले की तुब मुझा करीवाई है। ये वही आजम खान है जो अपने ट्रस्ट द्वारा चल रहे स्कूल पर की गई कारवाही पर पलट वार करते हुए प्रसासन को आड़े हाथ लिया यहां के बचल अयाश नेदाओं के साथ गुटने टेंगती हैं और उसाहर है किस से लागए होंगे कुछ चीजों के गुटने टेंगती हैं यह मौका जब एक गिर महीना चुराव होने में रहे हैं पुलिंग होंगा क्या किसी भी तरफ देश में कहीं भी ऐसी मिसाल है इस तर को पर तो जला प्रशासन चीजों को डालता है कि नहीं भाई सौथ को डिस्ट्यूट हो गया हंगा माँ हो गया तुछ चुनाव अपर भावित होगा क्या जवाब करने के फॉरण बाद जिराधिकारी साब ने फॉरण अपनी मर्जी का एडियम लेकर आए जो आया था उसे एक दिन के अंदर हटा दिया अपनी मर्जी का एस डियम लेकर आए तीन घंटे के अंदर एस डियम हटा दिया दो घंटे के अंदर स्टी मेजिस्ट्रेट हटा दिया डियम एडियम एडियम सदर स्टी मेजिस्ट्रेट और दो दिन के अंदर आकर सामनों ने तहलका मचा दि स्कूल चलगा था सर उस दौरान जब ये परसासा है स्कूल बच्छों का स्कूल लगा सबको निकाल के बार रामपूर में ऐसे खुनी हालात पैदे कर दिये जाए ऐसे बुरे हालात पैदा कर दिये जाए आज भी अंडिकलेर्ट कर शुटा